अब करेंगे 3rd Anglems War इससे पहले हमने किया 1st और 2nd war जिसमें हमने देखा थे हैदरली और अंग्रेजों के बीच में लड़ाईयां थी 3rd और 4th Anglems War में तिप्पु स्ल्थान और अंग्रेजों के बीच में लड़ाईयां होगी शुरू कैसे होती है लड़ाई तिप्पु स्ल कोई बड़ा रूलर जब चोटे रूलर के पीस ओफ लेन दे देता है तो जो चोटा रूलर उसको ट्रब्यूट पे करता रहता है उसके वाले यह ओता है फ्यूडेटरी ठीक है ओ बोलता है कोचीन तो मेरी फ्यूडेटरी थी तो आपने जो यह एक्ट ऑफ त्रवनकोर पा होता है डच सेंदर कोची इंस्टेट जो के फ्यूडेटरी होती है तिपू सुल्दान की अब बहुती कैसे इंग्लिश किन के साइड आ जाते त्रवनकोर की साइड अब अटैग करते हैं तिपू पे सेवंटी नाइंटी पे तिपू इंग्लिश आर्मी को हरा देते हैं अं श्रंगपटम पहुंचते हैं और वहां काइमबेटोर को जीत लेते हैं लेकिल बाद में उनको काइमबेटर फिर से खोना पड़ता है और क्यों बाद में क्या करते हैं वो अब उनको काइमबेटर अगेन चाहिए होता है श्रंगपटम अगेन चाहिए होता है तो वो क्या क पड़ेने करनी करनी पड़ती है चिसिरहनगप्ट्ट्रक्ट्ट में होता कि होता कि यह जाते हैं तो इस त्रीटे में अंडर हिदिस ट्रीटी 1792 ये डिसाइड होता है कि जो आदी मैसूर की टेरेटरी है जो तिप्पू की टेरेटरी है वो इंग्लिश को देनी पड़ेगी दिंदी खुल माला बार जो इंग्लिश के पास चला जाता है बारा महल भी और मराठा को दे दे जाता है तुंग भद्रा का और क्रवाइश बैटल में आपको तीन क्रोड्र रपे देने पड़ेंगे हमें और तीन क्रोड़ रदे तो आप अब दोगे आदे आदे आप बाद में दे दे लिए हम आपका बेटा हमारे पास ही रखेंगे तो इसलिए ये ट्रीटी साइन होती है अब होते है फूर्थ हैंग की पूरी कंडिशन को फुल्फिल करते हैं 1792-99 एच और पैसे दे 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 ते जो भी इंग्लिश बोलते हैं और अपने बेटे को रिलीज करवा लेते हैं 1796 में क्या होता है जब वडियार डैनस्टी जो रूल कर रही होते हैं मैशुर में वह खत्म हो जाती है वो गोलते हैं जब खत्म होगी वडियार डैनस्टी तो तिप्पु बोलते हैं कख अब कोई ने मैं सिल्टान हूँ यहां का तो वो क्या करते हैं इन 1798 जो लौड वेलेजली होते हैं वो लौड वेलेजली आते हैं सर जौन शोर के बाद नियो गोवेनल जर्नल और जब वो आते हैं वो देखते हैं कि तिप्पू की जो फ्रेंग्शिप है फ्रेंच के साथ काफी अच्छी है ये तो भई शड़ेंतर र लाफ रच रहे हैं किन किन के साथ रलके मराठा के साथ निजाम के साथ निजाम और मराठा जिनों ने पहले अंग्रेजों का साथ दिया होता है उनके साथ रलके हमें हराने की कोशिश कर रहे हैं और अपने जो मिशनरिये वे बेज रहे हैं अर्बिया अफगानिस्तान काब जमन्शा और आईलेंड फ्रांस मुरश्यस वर्साइलिस में बेज रहे हैं और यह बिल्कुल बात नहीं है तो हमारे अगेंस्ट प्लानिंग कर रहे हैं कि इनको कैसे हराया जाए तो इसी तरह से हम देखते हैं यहां पे लड़ाई शुरू हो जाती है इस सेकिन एंगलो वार अब वो तिप्पु सुल्दान ते पूछते हैं कि ऐसा कुछ है आप हमारे अगेंस्ट प्लान कर रहे हैं हमें हराने के लिए तिप्पु बोलते हैं एक्स्प्लानेशन देते हैं जो वेलेजली का बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है अब को और सो वार क्या होते हैं वार वेलेजली जो लॉड़ वेलेजली का ब्रदर होता है वो भी इस बैटल में पार्टी स्पिरट कर रहा होता है इंग्लिश फिर से इनकी हैल्प ले रहे होते हैं मराठ्ध और निजाम को बोलते कि मैं जो भी टिपू से जीतूंग आपको दूंग और निजाम के साथ ले सकते हो इसको बोलते सब्सक्राइब कि आरमी रखो एस एरिया में उसके लिए जो पैसा होगा मेंटेनस के लिए जो भी खर्चोंगा आरमी को छोड़के अगर आप वहां पर कुछ करते तो वह रूलरी दे कि इसको सब्सक्राइब मतलब नाम का रजा तिपू अब ली डिस्टिक यह किनको दे देते मरठा को देने के लिए मानते लेकिर बाद में नहीं देते उसके बाद निजाम और फैद्राबाद जो अंग्रेजों का साथ दे रहे होते हैं उनको गूटी और गुर्मा कॉंडा दे दिया जाते हैं इंगलिश अपने पास क्या रखते है कनारा वाइनाद काइमबेटूर दवारापुरम श्रंगपत्तम अपने पास रख लेते हैं जो मैसूर एक न्यू स्टेट होती मैसूर की वो बढ़ियार डनेस्टिक को बोलते हैं कि आप ही यहां पे बैठ बैठे रहो और जूनका माइनर रूलर होते हैं कृष्णा राजा ऐंगलो मैसूर बेसिकली ऑ और फर्स चेा को फॉर्स तो घ्र ले और रैजू के बीच ने बाद में बढ़ चले के बड़ हॉसके बाद भकस बैटन लड़ा बीहार जीत लिए अब उन्होंने मैसूर जीत लिए जिसके लिए चार बैट्या लड है अब हम देखेंगे इसक next lecture में कडेंगे, first Maratha war, Anglo Maratha war, second and third Anglo Maratha war, thank you, अगर आपको मेरा lecture अच्छा लगे, please like, subscribe and share my lecture, thank you.